नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से Tayari Karlo चैनल में। और हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे थर्ड यूनिट की राम भक्ति काव्य की। तो दोस्तों थर्ड यूनिट का टॉपिक हमारा राम भक्ति काव्य, जिसके अंतर्गत हम इसमें प्रश्नोत्तरी देखेंगे। और दोस्तों जो हमारा एपिसोड चल रहा है, जो हमारी क्लास चल रही है ऑनलाइन TGT PGT की, वो क्लास नौ चल रही है, दस क्लास अपडेट होने वाली है। तो दोस्तों पूरी वीडियो के साथ बने रहें। अगर आपने पिछली वीडियोज़ नहीं देखी हैं, पिछले एपिसोड नहीं देखे हैं, पिछले मॉक टेस्ट नहीं देखे हैं, तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के प्लेलिस्ट में जाएँ, वहाँ पर TGT PGT दो हज़ार इक्कीस के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। और दोस्तों यहां पे हमारा मोस्टली जो सिलेबस है वो कंप्लीट होने की तरफ जा रहा है, तो आप बिल्कुल चैनल के साथ बने रहें। और अगर T G T, P G T, U G C net, L T grade या किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें हिंदी साहित्य आता है, तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी और ये क्लास टोटली फ्री है। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम अपने प्रश्नोत्तरी की। पहला प्रश्न है, स्वामी अग्रदास निम्नलिखित में से किस काव्यधारा के कवि हैं? स्वामी अग्रदास निम्नलिखित में से किस काव्यधारा के कवि हैं? तो यहाँ पे बहुत सारा नाम दिया हुआ है, निर्गुण संत काव्यधारा, प्रेम मार्गी काव्यधारा, राम भक्ति काव्यधारा या फिर कृष्ण भक्ति काव्यधारा। तो बताएं किसके कवि हैं? तो यहाँ पे जो सही उत्तर होगा वो है ऑप्शन सी, राम भक्ति काव्यधारा के प्रमुख कवि हैं। और बात कर लेते हैं इस युग में और कौन कवि थे। तो इसमें थे रामानंद, तुलसीदास, नाभादास, प्राणचंद चौहान, केशवदास। ये क्या थे? प्रमुख कवि थे। चलिए फिर आगे चलते हैं। राम भक्ति शाखा में रसिकोपासना का समावेश किसने किया है? ऑप्शंस देख लेते हैं, केशवदास, अग्रदास, लालदास या फिर नाभादास ने। रसिकोपासना का यह प्रश्न कई बार पूछा गया है। तो सही उत्तर है ऑप्शन बी, अग्रदास ने किया है। किसने किया है? अग्रदास जी ने किया है। किसमें किया था उन्होंने? सबसे पहले उसमें उन्होंने किया था पदावली तथा ध्यान मंजरी में सीता राम का सौंदर्य वर्णन कर रसिक भावना की इस उपासना को स्थापित किया था। ठीक है, किसमें किया था? पदावली तथा ध्यान मंजरी में सीता राम के सौंदर्य वर्णन कर रसिक भावना की उपासना को उन्होंने स्थापित किया था। तो अगर आता है राम भक्ति शाखा में रसी रसिकोपासना का समावेश किसने किया था, तो उत्तर होगा अग्रदास, ऑप्शन बी। आगे बात करते हैं, गोस्वामी जी के पिता का नाम क्या है? गोस्वामी जी के पिता का नाम, ऑप्शन है गंगाराम, आत्माराम, देवतादीन या फिर इनमें से कोई नहीं। बताएं। तो सही उत्तर है आत्माराम दुबे, ऑप्शन बी यहां पे सही होगा, आत्माराम दुबे। ये किसके अनुसार है? जनश्रुति के अनुसार गोस्वामी जी के पिता का नाम आत्माराम दुबे और उनकी माता का नाम हुलसी था। ठीक है, अगला प्रश्न है, गोद लिए हुलसी फिरे तुलसी सो सूत होए, यह पंक्ति किसकी है? प्राणचंद चौहान, नाभादास, नरोत्तम दास या फिर रहीम। सही उत्तर की अगर बात करें तो यहाँ पे क्या होगा? रहीम की पंक्ति है, ऑप्शन डी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हमारा सही ऑप्शन होगा। अगला प्रश्न है, तुलसी की भक्ति का स्वरूप क्या था? तुलसीदास जी की भक्ति का जो स्वरूप था वह क्या था? ऑप्शंस देखते हैं, दास्य, सख्य, वात्सल्य या फिर मातृ। तो दोस्तों यहाँ पे उनकी जो भक्ति का स्वरूप था वह था दास्य, ऑप्शन ए। दास्य भाव की उनकी शक्ति वो भक्ति थी। अगला प्रश्न है, तुलसी के सर्वाधिक लोकप्रिय ग्रंथ मतलब सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य का नाम क्या है? ऑप्शंस है पद्मावत, यूसुफ जुलेखा, मृगावती या फिर रामचरितमानस। तो नाम से ही पता चल रहा है यहाँ पे ऑप्शन डी होगा, रामचरितमानस। तुलसीदास जी का सर्वाधिक प्रचलित और लोकप्रिय महाकाव्य रामचरितमानस। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा महाकाव्य अवधी में लिखा गया है? निम्नलिखित में से कौन सा महाकाव्य है जो अवधी में लिखा गया है? ऑप्शन है प्रिय प्रवास, साकेत, रामचरितमानस या फिर रामचंद्रिका। किस भाषा में पूछ रहा है? अवधी भाषा में लिखा गया है। तो भैया यहां पे हो जाएगा रामचरितमानस, ऑप्शन सी। ये अवधी भाषा में लिखा गया महाकाव्य है। अगला प्रश्न है, रामकथा पर आधारित तुलसीदास जी का महाकाव्य कौन सा है? किस पर आधारित? राम कथा पर आधारित तुलसीदास जी का महाकाव्य। ऑप्शंस देख लेते हैं, भरत मिलाप, रामचरितमानस, राम रक्षा स्त्रोत या फिर रामचंद्रिका। तो दोस्तों जो सही उत्तर होगा वो रामचरितमानस है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है, गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस संवत में की थी? संवत सोलह सौ इकतीस, संवत सोलह सौ सैंतीस, संवत सोलह सौ उनचास या फिर इनमें से कोई नहीं। संवत बताना है, सन कब हुआ था इनका। तो जो सही उत्तर है वो है सोलह सौ इकतीस, संवत सोलह सौ इकतीस में।
अगला प्रश्न है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? कांड की बात आ रही है, रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? पंद्रह, दस, सात या फिर आठ। तो इसमें बताया गया है कि इसके सात कांड हैं रामचरितमानस के, ऑप्शन सी सही है। तो रामचरितमानस अवधी भाषा का सर्वाधिक लोकप्रिय महाकाव्य है। यह रामकथा पर आधारित है, जिसकी रचना काशी, चित्रकूट और अयोध्या में हुई है। इसकी रचना अगर संवत में बात करें तो सोलह सौ इकतीस विक्रम संवत के लगभग हुई है और ईस्वी में बात करें तो पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी के लगभग तुलसीदास जी ने की है। इसे पूर्ण होने में, यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि रामचरितमानस को पूर्ण होने में कितना समय लगा, तो ध्यान दीजिएगा दो वर्ष सात माह और छब्बीस दिन का समय लगा। ठीक है। और रामचरितमानस दोहा चौपाई शैली में लिखा गया एक महाकाव्य है जिसमें सात कांड हैं। और कांडों की अगर बात कर लेते हैं हम तो कांड है बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तर कांड। ये पूछा जाता है सीरियल वाइज में, सही है। और कभी-कभी ये पूछ लेता है कि ये कांड किस महाकाव्य या किस रचना से संबंधित है, तो ध्यान दीजिएगा बालकांड, अयोध्या कांड, अरण्य कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड, लंका कांड और उत्तर कांड। चलिए आगे चलते हैं। रामचरितमानस में किल कुल कितने सोपान हैं? कांड तो सात हो गए, अब यहाँ पे बात आ रही है सोपान की, ग्यारह, नौ, दस, सात। तो दोस्तों कांड और सोपान दोनों एक ही होते हैं, तो ऑप्शन डी यहाँ पे हमारा सही होगा, सात। अगला प्रश्न है, सुंदरकांड में प्रमुख पात्र कौन है? सुंदरकांड का प्रमुख पात्र बताना है। ऑप्शंस देख लेते हैं, हनुमान, भरत, कैकेयी या फिर लक्ष्मण। हनुमान, भरत, कैकेयी या लक्ष्मण। तो सही उत्तर जो है वो है हनुमान। सुंदरकांड में प्रमुख पात्र के रूप में हनुमान। ठीक है। रामचरितमानस को सात भागों में बांटा गया है और जो सुंदरकांड है इस कांड में हनुमान जी के लंका गमन से लेकर आगमन तक का जो वर्णन है वो प्रस्तुत किया गया है। ठीक है। सुंदरकांड में क्या है, हनुमान जी जाते हैं कहाँ, लंका, और फिर लंका से वापस आते हैं और इस बीच जो भी वर्णन है, जो भी प्रक्रिया होती है या जो भी वहाँ पे प्रोसेस होती है हनुमान जी के द्वारा या फिर लंका जाने और आने के बीच जो भी कहानी होती है उस कहानी का इसमें वर्णन है। तो चलिए आगे चलते हैं। रामचरितमानस में विभत्स रस का प्रयोग किस किन किन कांडों में मिलता है?
अरण्यकांड और लंका कांड में, सुंदरकांड और उत्तरकांड में, बालकांड और अयोध्या कांड में, या फिर उपर्युक्त सभी में। किसमें मिलता है क्या विभत्स रस का प्रयोग? तो जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन ए, अरण्यकांड और लंका कांड में विभत्स रस का वर्णन, विभत्स मतलब भयानक रस का वर्णन मिलता है, प्रयोग मिलता है। ठीक है, अगला प्रश्न है, अवधी एवं ब्रज भाषा दोनों भाषाओं में रचना करने वाले कवि कौन हैं? अवधी और ब्रज दोनों में रचना करने वाले कवि कौन है? ऑप्शन है सूरदास, तुलसीदास, घनानंद या फिर उपर्युक्त सभी। तो दोनों में रचना करने वाले हैं तुलसीदास, ऑप्शन बी। अवधी एवं ब्रज भाषा दोनों में रचना करने वाले गोस्वामी तुलसीदास जी का नाम आता है। इन्हें हिंदी का जातीय कवि भी कहा जाता है। यह प्रश्न भी पूछा गया है कि निम्नलिखित में से हिंदी का जातीय कवि किसे कहा जाता है, और इन्होंने हिंदी क्षेत्र की मध्यकाल में प्रचलित दोनों काव्य भाषाओं मतलब ब्रज भाषा और अवधी भाषा में इनका जो था अधिकार समान अधिकार था। ठीक है, जैसे कि इनकी कुछ रचना है गीतावली, कवितावली, इसमें उन्होंने मुक्तक कथा में कही है, इसमें उन्होंने मुक्तक शैली का प्रयोग किया है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? ठीक है, कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? रामचंद्रिका, कवितावली, गीतावली, विनय पत्रिका। तो नाम से ही पता चल रहा है यहाँ पे कौन सी नहीं है, ऑप्शन ए है रामचंद्रिका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? कौन सी रचना तुलसीदास जी की नहीं है? ऑप्शंस देखते हैं, रामचरितमानस, कवितावली, गीतावली या फिर साकेत। तो यहाँ पे आ गया साकेत, ऑप्शन डी। ये किसकी नहीं है? तुलसीदास जी की नहीं है। अगला प्रश्न है, भक्ति काल के किस कवि को जातीय कवि कहा जाता है? अभी थोड़ी देर पहले हमने बताया था जातीय कवि किसे कहा जाता है, सूरदास, तुलसीदास, नाभादास या फिर नंददास। किसे? भक्ति काल के किस कवि को जातीय कवि कहा जाता है? तो सही उत्तर होगा हमारा, अभी हमने चर्चा की थी, बी, ऑप्शन बी तुलसीदास। अगला प्रश्न है, वैराग्य संदीपनी किस कवि की रचना है? ऑप्शंस देखते हैं, सूरदास, जायसी, तुलसीदास या फिर नंददास। किसकी है यहाँ पे? सूरदास, जायसी, तुलसीदास या फिर नंददास। तो यहाँ पे ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा, किसकी है? तुलसीदास जी की। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? कथन देखते हैं। ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि निराकार ईश्वर की उपासना करते हैं, कबीर संत कवि हैं, प्रभु जी तुम चंदन हम पानी पंक्ति रैदास की है, संत तुलसीदास ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं। तो इनमें से कौन सा ऑप्शन असत्य है, मतलब कौन सा ऑप्शन गलत है? तो सही उत्तर जो है यहाँ पे गलत वाला वो ये है कि ऑप्शन डी, ऑप्शन डी होगा यहाँ पे जो असत्य है। संत कवि तुलसीदास ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि हैं, नहीं, ये कथन गलत है क्योंकि वो ज्ञानाश्रयी शाखा के कवि नहीं हैं, बल्कि किसके कवि हैं? किसके कवि हैं तुलसीदास जी बताएं। पिछले वीडियो में हमने बात की थी इस पे, रामाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं, ठीक है, रामाश्रयी शाखा के। अगला प्रश्न है, भक्ति काल के रामाश्रयी शाखा के निम्नलिखित में से कौन कवि हैं? ऑप्शन देखते हैं, सूरदास, मीराबाई जायसी या फिर तुलसी। तो दोस्तों अभी ऊपर ही हमने ये चर्चा की थी कि रामाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि कौन है, तो यहाँ पे वही उत्तर होगा ऑप्शन डी तुलसीदास जी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राम भक्ति काव्य की विशेषता नहीं है। ऑप्शंस देखते हैं, विष्णु के अवतार के रूप में राम का वर्णन, लोक मंगल एवं समन्वय भावना का प्रतिपादन, असत्य पर सत्य की विजय, कृष्ण की विविध लीलाओं का वर्णन। तो कौन सी है जो विशेषता इनमें से राम भक्ति काव्य की नहीं है? तो जो अगर सही उत्तर की बात करेंगे तो वो ये है कि ऑप्शन डी, कृष्ण की विविध लीलाओं का वर्णन, ये इसकी विशेषता नहीं है, ये कृष्ण काव्य की विशेषता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास कृत विनय पत्रिका रचित है ब्रजभाषा में, अवधी में, खड़ी बोली में या फिर इनमें से कोई नहीं। किसमें रचित है विनय पत्रिका? तो सही उत्तर है ब्रजभाषा में। किसमें? ब्रजभाषा में, ऑप्शन ए, ऑप्शन ए हो जाएगा। तुलसीदास द्वारा रचित विनय पत्रिका की जो भाषा है वो ब्रज भाषा में है। इसमें स्वामी जी की सेवा में करुणतम शब्दों का करुणतम शब्दों में अपनी दीनता का निवेदन किया है, ठीक है। और विनय पत्रिका का कहीं कहीं अर्थ पूछ लेता है, वो है अर्जी प्रस्तुत की है, इसका अर्थ होता है अर्जी प्रस्तुत की है। इसमें क्या था कि जो दरबारी शिष्टाचार का उन्होंने पूर्ण निर्वाह किया है और उसी का वर्णन किया है, ठीक है, विनय पत्रिका में। अगला प्रश्न है, कृष्ण गीतावली रचना के रचनाकार का नाम क्या है? कृष्ण गीतावली रचना के रचनाकार का नाम। ऑप्शन देखते हैं, सूरदास, तुलसीदास, नंददास या फिर मीराबाई।
तो सही उत्तर है ऑप्शन बी तुलसीदास। कृष्ण गीतावली गोस्वामी तुलसीदास जी की रचना है जो कि ब्रज भाषा में रचित है। ठीक है, और वो एक गीति काव्य भी है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, गीति काव्य। आगे बात करते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन बी। इनमें से कौन सा ग्रंथ तुलसीदास द्वारा रचित नहीं है? गीतावली, दोहावली, विनय पत्रिका या फिर रसमंजरी। कौन सा जो है रचना है जो तुलसीदास द्वारा रचित नहीं है? तो भैया यहाँ पे नाम से ही लग रहा है रसमंजरी है जो कि नहीं है। किसकी रचना है ये? नंददास जी की, ऑप्शन डी। फिर अगला प्रश्न है, इनमें से तुलसीदास जी की रचना नहीं है। फिर एक प्रश्न आता है, तुलसीदास जी की रचना नहीं है, कवितावली, गीतावली, विनय पत्रिका या फिर रामचंद्रिका। तो इससे पहले भी एक ऐसा ही कुछ प्रश्न था, पर यहाँ पे प्रश्न पूछने का तरीका अलग है। तो यहाँ पे जो जवाब होगा नहीं है वाला, वो ये है ऑप्शन डी, क्योंकि ये केशवदास की है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने भ्रमर गीत परंपरा के अंतर्गत भ्रमर गीत की रचना की है जो निम्न में से किस में संकलित है? ऑप्शंस देखते हैं, जानकी मंगल में, कृष्ण गीतावली में, गीतावली में या फिर कवितावली में। तो जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी कृष्ण गीतावली में। और जो तुलसीदास जी की समस्त रचनाओं में कृष्ण विषयक है वो केवल एक रचना है जिसका नाम है कृष्ण गीतावली। ठीक है, आगे बात करते हैं, भक्ति काल के किस कवि ने संस्कृत को छोड़कर भी संस्कृत की शास्त्रीय परंपरा का निर्वहन किया है? ऑप्शन है जायसी, सूरदास, तुलसीदास या फिर नंददास। तो सही उत्तर की अगर बात करें हम यहाँ तो वो हो जाएगा ऑप्शन सी तुलसीदास। तुलसीदास जो हैं वो अवधी में लेखन के साथ साथ संस्कृत की परंपरा का भी अक्षुण्ण उन्होंने प्रयोग किया है। तुलसीदास ने अपने काव्य में छंदों का समुचित निर्वाह किया है। अगला प्रश्न है, गीतावली है क्या है? ऑप्शंस देख लेते हैं। सबसे पहले मुक्तक काव्य है, अनुकांत काव्य है, प्रबंध काव्य है या फिर इनमें से कोई नहीं। अभी हम जब गीतावली के बारे में पढ़ रहे थे तो मैंने कहा था ये एक मुक्तक काव्य है, ऑप्शन ए।
अगला प्रश्न है, तुलसीदास ने किस काव्य की रचना सूरदास के अनुकरण पर की थी? कौन सी रचना थी? नीचे ऑप्शन है दोहावली, कवितावली, जानकी मंगल या फिर गीतावली। सही उत्तर है ऑप्शन डी गीतावली। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास में लिखा है कि गीतावली की रचना गोस्वामी तुलसीदास ने सूरदास जी के अनुकरण पर की है। ठीक है, तो यहाँ पे किसमें लिखा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल की हिंदी साहित्य के इतिहास में आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है कि गीतावली की रचना तुलसीदास जी ने सूरदास के अनुकरण पर की है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रामचरितमानस का संबंध किस संवाद में किस संवाद से नहीं है? नीचे कुछ संवाद दिए हुए हैं, शिव पार्वती संवाद, याज्ञवल्क्य भारद्वाज संवाद, राम सीता संवाद या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पे जो सही उत्तर होगा वो है इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी। ठीक है, क्योंकि ये सारे संवाद रामचरितमानस में हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ प्रश्न जो कि राम भक्ति शाखा पर, राम भक्ति काव्य पर आधारित थे। अब जो हमारा अगला टॉपिक है वो है कृष्ण भक्ति काव्य। तो नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ डिटेल में पढ़ेंगे जो कि हमारी क्लास टेंथ होगी, और फिर इसके बाद ये वाली वीडियो लेकर आएंगे प्रश्नोत्तरी की। उसके बाद वो भी यूनिट हमारी ख़त्म हो जाएगी, फिर हम उस पर भी प्रश्नोत्तरी लेकर आएंगे। तो इसी तरह हम टॉपिक वाइज टॉपिक पढ़ते रहेंगे। आप लोग नोट्स बनाते रहें। कोई प्रॉब्लम हो रही है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, या फिर हमारा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है तो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर भी हमें बता सकते हैं। और भी कोई प्रॉब्लम हो रही हो या फिर पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, कैसे पढ़ाई करें, स्ट्रैटेजी कैसे बनाएं, वो सारी चीज़ आप हमसे शेयर कर सकते हैं हमारे व्हाट्सएप नंबर पे। तो कोई भी प्रॉब्लम है ज़रूर शेयर करें, क्योंकि जब तक शेयर नहीं करेंगे तब तक सोल्यूशन नहीं मिलेगा, और जब तक सोल्यूशन नहीं मिलेगा तब तक आप आगे नहीं बढ़ पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।